डेली कनेडियन न्यूज बुलिटन इन हिंदी एंड उर्दू, अउनली अट्टैक टीवी मैं हूँ कौकफ पारू की सबसे पहले शामल करेंगे नीूस हैड्लाइन्स अमीद है कैनेडियन बत और वजीर आज़म एक बार फिर टोडो का इंतखाब करेंगे भाराक उबामा कैनेडा में विफाकी इंतखाबात लिबरल्स की मकबूलियत में एक फीसद कमी सबसे जादा सीटें जीतने वाली जमात हकूमत बनाएगी एंड्रियो शिर ये एक मुश्किल वक्त है ताहम मैं अच्छा महसूस कर रही हूँ विल्सन रिबोल्ड अमरीकी सदर डॉनल्ड ट्रम्प का तुर्क हममनसफ रजब तयब उर्दगान को खत्र मदीने मुनवरा साओरी अरब में बस और ट्रॉक के दर्मयां तसादूं पैंतीस खेर मुल्की जाहरीन शहीद और चार सख्मी हैडलाइज आपने जानी खबरों की तफसील चामल करेंगे स्प्रिक के बाद Michieving सब्सक्राइज और,o प्रोस्परित कर दोष्पारी झाल नॉण कर दो हमानके स्थरों कि पर्रीदGवर और करेंगे। एजिए यु म्यम्कारत तार्यश धे कर दो कर दो कर दो कर दो, कर दो कर दो कर दो कर दान Are you concerned about your future? कुरम covered Usually, ही ची कानाड़ ही हाही कि ए्यापी के बानाना ते कानली算 windy और शवर फिरसी से कार्शफ़ कर suppose प्र prompts फिर आर फोड़ों कंअरा के सो kव मापी य ножी पुष और टा terrifying कन्या सी ची अ एंद आ में कानाड़ को जाड़ा के बांदर वार फित की या. Do it once, do it right. Are you tired of the same thing over and over again from the Liberals and Conservatives? They say anything to get elected. So how can you, as a voter, keep doing the same thing and expect different results? I'm Maxime Bernier. The People's Party of Canada will reduce immigration, lower your taxes and fight political correctness. It's time for a change. On Election Day, try something new. Find out more at peoplespartyofcanada.ca Swami Kashi Guru Ji is a specialist in bringing back your loved ones. He is specialized to sort out generation curses and any problem within 48 hours. Your depression, family, court problems and disarmament problems. Swami Kashi Guru Ji is a specialist in bringing back your loved ones. 647-765-6311 647-765-6311 Address 565 Markham Road, Scarborough Welcome back. आगे आगे बढ़ेंगे खबर शाम्री की सदर बाराक उबामा ने कहा है कि जब मैं अमरीका का सदर था तब मुझे कैनेडा के वजीर आजम जास्टिन टूडो के साथ काम करने पर फखर महसूस होता था. मुझे जानते हैं इस रिपोर्ट में. मैं उमीद करता हूँ कि हमारे परोसी मुमालिक उनकी एक और मुद्द की हिमायत करेंगे. वाज़ रहे कि 21.00 को कैनेडा में वफाक की एलेक्शन होने जा रहे हैं. कुछ बात करेंगे ताज़ा पोल नताइश के मुताबक लिबरल की हिमायत में एक फीसद कमी बाके हुई है. जबकि कन्सरवेटिफ को 32.2 और लिबरल्स को 30.9 फीसद वोटर्स की हिमायत हासिल है. मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में. कन्सरवेटिफ और लिबरल्स की हिमायत में कामी का सलसला बादस्तूर चारी है. क्यूंकि न्यू डेमोक्रेट्स और ब्लॉक क्यूबीकों की हमायत में इजाफा हुआ है इस सूरतिहाल ने अखलिती हुकूमत के इमकानाथ और बढ़ा दिये है ताहम इस हवाले से कुछ भी कहना कबल अस्वक्त होगा कि लिबरल्स और कंजर्वेटिफ में से कौन जादा सीटे निकाल सकता है ताजा पोल नताइच के मताबिक लिबरल की हमायत में एक फीसद कमी वाकिय हुई है जबके कंजर्वेटिफ को 32.2 फीसद और लिबरल्स को 30.9 फीसद वोटर्स की हमायत हासल है कंजर्वेटिफ मगर्बी कैनडा में आगे हैं जबके ऑंटेरियो क्यूबिक और अट्लांटिक कैनडा में लिबरल्स की बरतरी है एंडिपी और ब्लॉक को हासल होने वाली हमायत मुल्क भर में दूसी जमातों की हमायत घटा रहा है कुछ बात कर लेते हैं मुकामी चैनल से गुफटगू करते हुए शियर ने कहा कि हम तवक्को करेंगे कि दूसी जमाते इस हकीकत का इहतराम करेंगी जिस पार्टी को भी ज़्यादा तर सीटें हासल होंगी वो हुकुमत तश्कील दे पाएगी कंजरी चानते हैं सिपोर्ट में कंजर्बेटर रहनुमा एंड्रियो शियर का कहना है कि उन्हें तवक्को है कि तमाम जमाते इस हकीकत का इहतराम करेंगी कि 21 अक्टूबर को जो भी सबसे ज़्यादा निशिस जीतता है वो हुकुमत बनाएगा मुकामी चानल से गुफटगू करते हुए शियर ने कहा कि हम तवक्को करेंगे कि दूसी जमाते इस हकीकत का इहतराम करेंगी जिस पार्टी को भी जादा तर सीटें हासल होंगी वो हुकुमत तश्कील दे पाएगी तमाम राहनुमा ये समझ लेंगे अगर कैनड़ा की आवाम जब हमारे प्लैटपॉम की हमात करते हैं हमें इस पर अमल दरामत करने का हक हासल होगा शियर ने गुजश्टा हफ़ता कंजिवेटिव के लिबरल एंडिपी इतिहात को रोकने के लिए अक्सिरती हुकुमत हासल करने की जरूरत के बारे में लोगों को अगाई देते हुए गुजारा है ताहम शियर के पास अकलिती हुकुमत बनाने के हावाले से लिबरल के मकाबले में कम अमकानाथ हैं ऑन्टेरियो में इंटरिवियो के दरान उन्हों ने ब्लॉग क्यूबिकों के साथ बात चीट करने के तसबर को मस्तरत कर दिया उसी जाने पे एक मोहिम के दौरान शेयर का कहना था कि उनकी हुकुमत सियासदान उपर जर्माना मुतारिफ कराएगी जो पाए जाने वाले तनाजात से मुतालिक मुपादात के कानून के खलाफ पर जी करते हैं उनका कहना था किनड़ा के मुफादात के कानून की खलाफ फर्जी करने वाले सियासतदान पर 20,000 डॉलर से उपर जुर्माना लगाया चुआएगा कुछ बात करेंगे वैंकवर के ग्रानवल स्ट्रीट पर अपने इंतिखाबी दफ्तर में एक इंटर्वी के दरान जोडी विलसन रिबॉल्ड का कहना था कि एक मुश्किल वक्त है ताहम मैं अच्छा महसूस कर रही हूँ मजीद चानते हैं इस रिपोर्ट में जोडी विलसन रिबॉल्ड का चुना हुआ रास्ता आसान नहीं है पहले वो लिबरल की आहम रुकुन थी अब वो उससे बाहर है वेंकुवर के ग्रानोल स्ट्रीट पर अपने इंतखावी दफ्तर में एक इंट्रिव्यू के दरान उनका कहना था कि ये एक मुश्किल वक्त है ताहम मैं अच्छा महसूस कर रही हूँ लिबरल्स के लिए इस्टार उमीदवार के तोर पर भरती होने के बाद उनका दफ्तर उस हलके के मरकस में है जहां सिबू 2015 में असानी से जीट गई और उन्हें वजीर इनसाफ और अटार्नी जॉर्नल नामज़त किया गया लेकिन विल्सन डेबोल्ड हमेशा के लिए इस खातून के नाम से मशूर हो गए जिसने टूडो को अंदर से लड़ा था जिस पर उन्हें लिबरल कौकरस से निकाल दिया गया था जोड़ी विल्सन डेबोल्ड का कहना था विफाकी सियासत में अजाद उमीदवार शादो नादर ही मुन्तखिब होते हैं उसकी हमायत करने के लिए पार्टी कोई कोई मशीन नहीं है और विल्सन डेबोल्ड वैंकवर ग्रीन विल्मे मुखालफीन की मुकमल सिलीट के लिए खलाफ हैं आखरी मरतबा उमीदवार ने दोहजाराट में कामया भी हासल की थी जब दो मुन्तखिब हुए थे विल्सन डेबोल्ड का कहना है कि वो अब भी एक तरकी पसंद है और इंसाफ और शमूलियत के मौामलाद पर लिबरल पार्टी के साथ कुर्बत में है अगर उनका इंतखाब होता है तो वो आबो हवा की तबदीली सस्ती दवासाजी जैसे मौमलाद पर तरकी पसंद एज़न्डे की हिमारत करेंगी कुछ बात करेंगे अमरीकी सदर डानल्ड ट्राम्प ने तुर्क सदर रजब तयब उर्दगान को खत लिखा जिसमें उन्होंने अपने हममनसब को मशवरा देते हुए कहा कि सख्टगी ना बने शाम के मसले पर समझाता कर ले असी चानते हैस रपोर्ट में नहीं बनना चाहते मैं भी तुर्क मरिशत को तबाह करना नहीं चाहता याद रहे कि अमरीका के नाइब सदर माइक पैंस और वजीर खारजा माइक पॉंफियो समेट अमरीकी वफ्त आज तुर्की जा रहा है जहां अमरीकी वफ्त तुर्की से शाम के शुमारी आलाके में जंग बंदी का मुतालबा करेगा। खालिफ सम्च से आने वाले लोडर से टकरा गई जिसके बाद उसमें आग भड़क उठी बस में उन्तालिस खेर मुलकी मुसाफर सवार थे जिनका तालुक अरब और इश्याई मुमालिक से था और वो मदीना ज़ा रहे थे हासे में मतादिद अफरात वाके पर ही जवाब हाक और कई शदीद सख्मी हो गए वाके की इतला मिलते ही मदादी अधारे फौरी तोर पर ज़ाय हासा पर पहुंचे और लाशों और जख्मियों को अलहमना अस्पताल मुन्तिकिल किया गया जहां 35 अफरात के जवाब हाक होने की तशदीग हो गई चार जख्मियों की हालत तश्वीशनाग बताई जाती है जिसकी वज़ा से हालाकतों में अधाफे का फच्छा है साओधी हुकाम ने वाकी की तख्कीकात शुरू कर दी मदीने के कवर्नर शहजादा फैसल बिन सल्मान बिन अब्दुलाजीज ने मरहुमीन के लवाई खिंग से ताजित करते हुए दुख और अफ्सोस का इसहार किया है कुछ बात करेंगे माहिरीन का कहना है कि भारी बैक से ना सिर बच्चों का बदन मुतासिर होता है बलके उनका जहन भी भारी होता है और नशनुमा भी रुप जाती है मसीच जानते हैं इस रिपोर्ट में भारी भरकम स्कूल बैक मुस्तक्बिल के मैमारों की सेहत दुश्मन बन गए इस हवाले से आला हुकाम की अदम दिल्टस्पी उनकी जानब से तालीम के हवाले से किये जाने वाले एक दामाद पर सवाल या निशान है माहिरीन का कहना है कि बच्चों की सहत अबलीन तरजी होनी चाहिए भारी बैक से ना सिर्फ बच्चों का बदन मतासिर होता है बलके उनका जहन भी भारी होता है और नशोनमा भी रुक जाती है जिसके बाइस तालीम पर भी फर्क पड़ता है चौन माँ कबल इस हवाले से पिशावर हाई कोट में एक दर्खास दायर की गई थी जिस पर कोट ने मतलिका हुकाम को इस हवाले से कानून साजी का हुकम दिया था पिशावर हाई कोट को बताया गया कि महकमा तालीम ने स्कूल बैगों के लिए वजन की हद मकरर करने के लिए एक बिल तयार किया है जिसे जल्द एसमली में पेश किया जाएगा बैंच ने उदेदारों को हुकम दिया कि इस बात को यकीनी बनाएं कि इस बिल की समली को काबीना से अगले दो रोज में मनजूर कर लिया जाए और इसकी जल्द मनजूरी के लिए उसे एसमली में पेश किया जाए बैंच बकीर मौमर जमील की जाने से दायर दरखास की समात कर रहे थे जिसने ये दावा किया था कि भारी स्कूल बैग ले जाने से तल्बा की जिसमानी और जहरी नशनुमा बुरी तरह मतासिर हुई है लेकिन हुकूमत ने इस अहम मौमले पर आखे बंद कर ली है एक स्कूल के प्रिंसिपल मौम्मद आरिफ हुसेन का कहना था कि अगर बच्चों से शीडियूल के मताबिक किताबे और कौपियां मंगाई जाए तो इस मसले पर काबू पाया जा सकता है और क्योंके बच्चे मासूम होते हैं इतना वेट उठा नहीं सकते लिहाज़ा इसका एक असान तरीका ये है कि शीडियूल और टाइम टेबिल के हिसाब से बच्चों से बोक्स और कौपिज मगवाई जाए और उसी शीडियूल के हिसाब से उसी टाइम टेबिल के हिसाब से उनकी वर्किंग कराई जाए तो मैं समझता हूँ कि बच्चों बेना इतना कोई बोज आएगा ना बच्चों बे इतना को बढ़ना है एक खातून रोस का कहना था कि बच्चों को जानदार गज़ा नहीं मिल पाती इताहम अगर बच्चे से मजामीन की मुनास्पत से किताब महिंगाई जाएं तो मुश्किलात कम हो सकती है इतना की चीजे खाप आते हो इविज़ा बगएरा तो यही कहना है मेरा कि बच्चों को जो है इतना जादा बड़न ना डाला जाए सब्जेक्स के साफ से जो है उनको बता दिया जाए कि मतार पीरियड बना दिया जाए उनके लिए इसे के साथ ही टाग टीवी के पाकस्तान स्टूडियो से फलवक्त इतना ही वसीत खाबरों और अपडेट्स के लिए नेखते रहे है टाग टीवी डेली कनेडियन न्यूस बुलेटन इन हिंदी एंद उर्दू अउनली अट टाग टीवी झाल झाल